हलो हलो 1241 24 124 कि यह जी आपका आदिया है है हलो हलो बच्चों कैसे हैं आप सभी लोग मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग बढ़िया मैं भी यहां पर मोज में अब एक बात तो ये बताओ सबसे पहले हमारे पास खतम हो गया अभी तक भई हाँ ठीक है इसी के अंदर है हमारे पास management of receivable, working capital, ratio, capital bursting और cost of capital ये खतम हो गए तो कल वाले chapters के question कौन-कौन बच्चे कर चुके हैं वो बताइए कौन-कौन बच्चे कल वाले chapters के question कर चुके हैं आकाश कह रहे हैं सर आज आप handsome दिख रहे हैं एक दम कड़क बहुत बड़ी है वोटे थैंक यू गुपता इमाओ नाइस strategy थ्रो और गूड इवनिंग गूड मॉर्निंग गूड मॉर्निंग एमके मंगला तीक्षा मिश्रा आरुशी और मौम्मद विजाउद्दीन हसन या फाइंड वनीश विपेन सब को गूड मॉर्निंग विपेन ने पूरे पूरे पांच चैप्टर कर लिए फ्यूचर सी ये सी विशाल राज ने पूरे कर लिए वेदिका का रेशो वर्किंग कैपिटल डन है निखिल का डन है डिवियम का डन है रितेश डिपिकार रेखा ओल्डन और जी आपके पास कल सुभा वाले तक हो गए बाकी आज पूरा कर लेंगे बहुत बढ़िया और जी अब तक के चैप्टर हो गए रेशो इस्टार्ट किया है इवेंट प्रीत ने प्रिशान ने बहुत बढ़िया यानि सारे के सारे बच्चे बिल्कुल फिट फार्ट चल रहे हैं एकदम बढ़िया देखेगा आज पूरी एफरी सतम हो जाईगी उसके बाद में फिक्स एरिया से आती है एफम का चैप्टर नंबर वन और टू है बेस इंट्रोडक्शन ओफ एफम और दूसरा है सोर्सेज ओफाइनेंस तो वो मैं एक सिंगल वीडियो डालगूँगा आठनों तारिकों जैसी बूस्टर दोनों खतम हो जाएंगे उससे आपका काम खतम हो जाएगा उसमें सारे जित्ते भी स्टडी मैट के MCQ है वो भी डिस्कस हो जाएंगे तो ये पूरा का पूरा एफम आप मानके चलिए कि आज आपका दी एंड हो जाएगा इसके question कर लीजे फिर जित्तिवार revision कर सकते हैं करिए इससे शांदार इससे आसान revision नहीं हो सकता जिसमें concept भी पूरे हो जाएं जिसमें important question सारे हो जाएं जिसमें सारी adjustment हो जाएं उसके इलावा आपको अगर लगता है कि कुछ और additional question आपको practice करने और आपके पास time है तो obviously आपको करने चाहिए जैसे मान दीजे बच्चों को लगता है कि हम study mat को go through करना चाहते हैं बिल्कुल करिए बच्चों को लगता है कि RTP, MTP ये सब पुराने वाले भी उठा के करने हैं बिल्कुल करिए ये आपको बिल्कुल कर लेना चाहिए इसमें कोई दोराय नहीं है ठीक है तो हम लोग शुरू करते हैं आज एक दो हम उठा रहे हैं यहाँ पर सबसे पहले capital structure chapter है उसी का एक हिस्सा है EBIT EPS Analysis और दूसर leverage छोटे छोटे से chapter हैं और मज़ा आने वाला है इसमें तो capital structure EBIT EPS Analysis live chat को मैं बंद कर रहा हूँ और उसके बाद में हम लोग आगे बढ़ते हैं हाँ जी देखेगा capital structure EBIT EPS Analysis capital structure chapter है उसके अंदर आपके पास कुछ capital structure थियोरी दी गई है आज शाम को वो भी होगा दूसरे session में इसे से और capital structure theory के हिस्से से दोनों में से किसी एक हिस्से से एक question जरूर बनता है तो chapter number one capital structure EBIT EPS वाला और दूसर capital structure थियोरी एक chapter और करेंगे हम इन दोनों में से किसी में से question जरूरी आएगा कई बार दोनों में से आ जाता है तो हमने दोनों को separate किया हुए study mat में EBIT EPS analysis आपको capital structure chapter के अंदर मिलेगा तो EBIT EPS analysis में हमें कुछ नहीं करना हमारे पास यहाँ पर सेनेरियो यह बनेगा कि देखो sources of fund हैं यह हमारे पास business है ठीक है कि business के अंदर हमें पैसा लगाना है application of fund तो application of fund में एक amount आई की के इतने पैसे invest करने है कहां invest करने है इससे हमारा कोई ले न देना नहीं है वो fixed assets में वो project में किसी में ही लग सकते है तो जैसे 50 लाग रुपे लगाने है हमें एक project के अंदर यह date आपको मिलेगा और इस पर return कितनी IT ROI कितना आएगा return on capital employed वो भी question आप यह 20% यानि EBIT आपका 10 लाग रुपे आएगा तो हमारे को 50 लाग रुपे कहीं पर लगाने है जिसमें हमारे पास 10 लाग रुपे का EBIT आएगा इस chapter के अंदर हमें यह देखना है कि अब हम इस 50 लाग को arrange कैसे करें तो हमारे पास 2-3 अलग-अलग capital structure के option होगे capital structure 1 के सारा पै जैसा equity और debt से 50-50 मंगवा लो, capital structure 3, equity और preference से 50-50 मंगवा लो, तो ऐसे अलग-अलग capital structure के option होगे, हमें simply क्या करना है, जैसे 3 capital structure के option है, तो EBIT से शुरू करना है और EPS तक पहुचना है, कई बार PE ratio भी दिया जाएगा, PE ratio दिया जाएगा तो MPS तक हम पहुच जाएगे, तो ह आप EBIT से शुरूआत करेंगे, EPS तक पहुचेंगे, तीनों option में PE ratio दिया होगा, तो MPS तक पहुचेंगे, अगर हम MPS तक पहुच रहे हैं, तो हम यह देखेंगे कि किस capital structure में MPS जादा आ रहा है, जिसमें MPS जादा आएगा, उसे select करेंगे, और अगर MPS तक नहीं पहुच नहीं कि EPS के लिए examiner बोलता है कि हमारा objective profit maximization है, और MPS के लिए बोलता है wealth maximization है, तो अगर wealth maximization हमारा objective है, तो MPS तक जाएंगे, अगर profit maximization हमारा objective है, तो EPS तक जाएंगे, तो हमारे सामने एक investment opportunity होगी, उसकी return हमें बताई जाएगी, हमें अलग-अलग capital structure में सिर्फ यह check करन है कि higher EPS और MPS किस plan में है, तो आपका statement दिखेगा, वो कैसे दिखेगा, sales, इसमें से variable cost minus करते हैं, तो contribution आ जाएगा, fixed cost minus करते हैं, EBIT यह operating profit आ जाएगा, generally question EBIT से शुरू होगा, कई बार sales से भी start हो सकता है, इसमें से हम interest minus करेंगे, EBIT आ जाएगा, tax minus करेंगे, EAT आ जाएगा preference share हैं, तो preference dividend minus करिए, earning for equity share holder आ जाएगा, number of share से divide करेंगे, EPS आ जाएगा, PE ratio से multiply करेंगे, तो आप MPS पर पहुँच जाएगे, ठीक है, हमारे पास MPS का formula रहेगा, EPS multiply by PE ratio, number of share निकालने कैसे हैं, कई बार तो company नहीं start होगी, तो नहीं start होगी, तो जितने भी number of share आप issue कर र होगी, तो जो existing shares हैं, और new shares हैं, तो उनों को जोड़ लिए, मानदी जी एक लाग share पहले से हैं, 50,000 share और issue करें, तो 1,50,000 share आपके पास हो गए, नए shares कितने issue करने हैं, ये कैसे निकालेंगे हम लोग, जितना भी fund आपको equity से चाहिए, मानदो equity से मेरे को 25 लाग रुपे चा issue price minus issue expense, यानि net proceed इसमाल करेंगे, जैसे issue price 30 रुपे है, issue expense 5 रुपे, तो एक share से सिर्फ 25 रुपे receive हुए, तो आपको ये देखना है कि आपकी जेब में share से पैसा कितना आ रहा है, जितना share से पैसा आएगा, 25 रुपे net आपके पास आए, तो 25 लाग रुपे चाहिए, 25 इसमाल लो हमारे पास question में, face value है 10 रुपे, और market price of share दिया हुआ है 20 रुपे, तो हम ये मानेंगे कि 20 रुपे में issue करेंगे, जब market में 20 रुपे में share भिक राये तो हम 10 में issue करेंगे, और मानलो market price of share नहीं दिया गया, तो face value को ही issue price मान कर आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है, अब हमारे पास दो तरीके के question आएंगे, एक question आएगा कि company नई start हो रही है, तो नई company start हो रही है, जैसे EBIT minus interest, EBIT minus tax, preference dividend, number of share और EPS, MPS पर पहुँच गए, ठीक है, एक situation आईगी कि existing company है, मानलो existing company है हमारे पास, तो existing company की अभी से कुछ लाइकलिटी ही होगी, तो जैसे existing company में हमारे पास security share capital already 10 लाग रुपे की है, 10 लाग रुपे का एक share है, और हमारे पास 10% debt है, 20 लाग का, ठीक है, बस ये 30 लाग रुपे हमारे पास already है, अब हमें additional new funds की ज़र्वत है, उसके लिए हमारे पास मानलीजे 3 plan है, 1, 2, 3, पहला प्लान है equity issue करो, दूसर प्लान है debt issue करो, ठीक है, और हमें नए fund चाहिए 10 लाग रुपे, तो पहले plan में 10 लाग के equity share issue करने है, दूसरे में 10 लाग के debt, तीसरे में 5 लाग के equity और 5 लाग के debt issue करने है, तो इस situation में क्या होगा, कि जैसे आपके पास EBIT आ गया, EBIT में से जब आप interest minus करेंगे, तो interest ये जो 10% आपके उप equity है, दो लाग रुपे, ये सब जड़े माइनस होगा, क्योंकि ये आपके उपर existing interest है, ये तो देना ही देना है, और फिर देखेंगे, कि अब जो हमने plan adopt किया, उसमें और भी additional interest देना है क्या, तो equity में को interest नहीं देना, debt में 10% के rate से 1 लाग का interest देना है, और equity और debt में 10% के rate से 50% का interest यहाँ पर देना है, तो additional interest आपको देखना पड़ेगा plan case आप से, existing interest हर case में आपको लेना पड़ेगा, क्योंकि आप किसी भी plan से पैसा मंगवाएं, existing liability को तो fulfill करना ही करना होगा, तो इसके अंदर हमारे पास जैसे EDIT आएगा, तो interest पहले existing सम में ले लेंगे, और new सिर्फ उसमें लेंगे, जिसमें नया fund, loan के थुरू आया हो, उसके बाद में tax आगया, फिर preference dividend, existing preference share हैं, तो वो तो सब में आएंगे, नए वाला देखना हुआ कि किस plan के अंदर preference share से पैसा मंगवाए है, फिर number of share, number of share, existing share तो सब में आएंगे, नए share अगर issue हैं, तो वो भी add हो जाएंगे, तो इस दो तरीके के question रहते हैं, बहुत ही simple sover सा रहता है, बहुत ज़्याद आधान, उसके आधिन difference point पे आएंगे, पहले इसके question देखते है, बीबी क्यू वन, the modern chemical limited, ये चार बार exam में आयोगा question है, आता रहता है back to back, the modern chemical limited requires 25 lakh for a plant, 25 lakh रुपे की ज़र रहते है, ठीक है, for a new plant, this plant is expected to yield earning before interest and tax 5 lakh, EBIT ये 5 lakh रुपे आपको कमा कर देगा, while deciding about the financial plan, the company consider the objective of maximization earning per share, तो ये EPS पर focused plan है, तो हमें EPS तक जाना है, उसके आगे नहीं बढ़ना, it has three alternative to finance the project by raising debt of 250, 10 lakh और 15 lakh, and balance in each case by issue of equity share, तो हमारे पास तीन प्लान है, पहना प्लान कहता है कि 2 lakh 50,000 debt से मंगवाओ, टोटल 25 lakh रुपे चाहिए, 22 lakh 50,000 रुपे equity से मंगवाओ, 10 lakh रुपे debt से, 15 lakh रुपे equity से, और last में 15 lakh रुपे debt से, और 10 lakh रुपे equity से आपको मंगवाने प कैने कंपनी का जो share है, वो 150 में विकरा है, तो कंपनी का जो share price है, वो 150 है, but it is expected to decline to 125 in case funds are borrowed in excess of 10 lakh, अगर 10 lakh से ज्यादा लोन दिया, तो share का price 125 हो जाएगा, तो यहाँ पर share का price 150 है, यहाँ पर 10 lakh का लोन है, यहाँ भी 150 है, और जैसे ही आपने 10 lakh से ज्यादा का लोन लिया, 15 lakh का लोन लिया, तो आपका share का price 125 रुपे रह जाएगा, okay, कैने, the funds can be borrowed at the rate of 10% up to 250, 5 lakh रुपे तक पर आपको 10% लिया जेना है, 15% देना है, over 250, 250 से उपर जो भी आप amount लोगे, उस पर 15% देना है, और यह 10 lakh रुपे तक applicable रहेगा, फिर आपको 20% देना है, अगर 10 lakh से उपर आ हो गए, तीनों प्लैन में हमारा 5 lakh का EBIT हो गया, अब हम इसमें से माइनस करेंगे interest, पहले case में 5 lakh रुपे पे 10% interest चला जाएगा, 25,000, दूसरे case में 10 lakh का लोन है, तो पहले 5 lakh तक 10%, 25,000 रुपे, उसके बाद 5 lakh से 10 lakh तक 7 lakh रुपे ओले रहे हो, उस 750 पर 15% interest चला जाएगा, तो 25,000 और 1,1,2,500, इसके बाद में 3 से प्लैन में 15 lakh का लोन है, तो पहले 5 lakh तक 25,000, दूसरे 7 lakh तक 10 के बीच में 1,1,2,500, और फिर बचे हुए 5 lakh, 5 lakh रुपे और आप लोन ले रहे हो, उस पर 20% interest देना पड़ेगा, तो 1 lakh रुपे का interest तो तो तीनों के interest माइनस करें, EBIT आ 15 lakh मंगवाने है, 150 रुपे का share है, 10,000 share issue करने पड़ेंगे, लास्ट केस में share दा प्राइस 125 रुपे हो गया है, तो 10,000 रुपे मंगवाने है, 125 रुपे का share issue होगा, तो 8,000 share issue करने पड़ेंगे, फिर हम चेक करेंगे किसमें हमारा EPS सबसे ज़्यादा है, तो 15.83, 18.12, 16.60, यानी की 18.125, alternative 2 सबसे best रहेगा, तो हमारे decision रहेगा कि हम alternative 2 के साथ जाएंगे, बहुत ही simple और आसान सा concept रहता है, बीबीक्यूट 2, आकाश limited provides you the following information, earning before interest and tax 280 है, diventure का interest 10% minus हुआ है 40,000, तो यह आपको existing अपना income statement बता रहे है, इसमें आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना होगा, इसमें से आपको कई सारी चीज़े मिलेंगी, सबसे पहले जैसे diventure का interest 10% है 40,000, इसका मतलब आपके पास 4,00, रुपे के debt है, ठीक है, इसके बाद में income tax का rate आपके पास 50% है, number of share आपके पास existing 30,000 है, earning per share 4 रुपे है, P.E. ratio 10 है, यानी की share का price 40 रुपे होगा, यह हमारे पो यहाँ से मिल जाएगा, करें, the company had reserved surplus of 7,00, and required 4,00, further for modernization, तो हमें 4,00, रुपे की और ज़र रहते है, ठीक है, return on capital employed each constant, करें, return on capital employed constant है, तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा, कि हमारी return on capital employed है कितनी, EBIT divided by capital employed, multiply by 100, तो EBIT है, two lakh 80,000 हमारे पास, capital employed कैसे आई कि, capital employed में सबसे पहले देखे, equity share capital कितनी है, 10 रुपे का share, 30,000 share है, 3,00, रुपे equity share capital है, plus, 7,00, रुपे के आपके पास, result पड़े हुए है, 7,00, रुपे result से आगए, plus, debt आपके पास 4,00, रुपे का है, 4,00, रुपे आपके पास debt से आगए, कोई preference shares नहीं है, तो equity shareholder fund, preference share capital और debt, इन तीनों को जोड़कर capital employed बनती है, तो preference share तो है नहीं, तो equity shareholder fund में आगए, equity share capital और रिजर, और debt आगए 4,00, रुपे, multiply by 100, तो हमारे पास 14,00, रुपे हैं total, तो 280 divided by 14, लेक, यह हमारे पास 20% return आगई, तो हमारी जो ROCE है, return on capital employed है, वो 20% है, आगे भी 20 80% ही रहेगी, ध्यान रखेगा, कई question आपको ऐसे मिलेंगे, जिसमें यह line नहीं भी लिखी होगी, अगर question में आपको नहीं बताय हुआ, कि नए fund पर कितनी return मिलनी है, यह नए funds आने के बाद हमारी return क्या हो जाएगी, तो भी हम अमेशा यह exemption लेंगे, कि जो return on capital employed हमें अभी मिल रही थी, उतनी return on capital employed हमें आगे भी मिलेगी, इसमें question कई बार और छेड़ खा नहीं कर सकता है, वो कह सकता है कि return on capital employed will increase by 5%, कि हमारी return on capital employed 5% बढ़ जाएगी, तो अभी आपको 20% मिल रहा था, तो कल आपको 25% मिलने लगेगा, ठीक है, अब हमारी जो new capital employed होगी, वो कितनी होगी, existing capital employed आपकी कितनी है, 14 lakh, 10 lakh के funds, equity के और 4 lakh का debt, अब आप इसके अंदर 4 lakh रुपे का और addition करने वाले हो, 4 lakh रुपे हम और add करने वाले, अब हमारी 18 lakh रुपे की नई capital employee बन जाएगी, तो project में पैसा लगाने के बाद हम 18 lakh रुपे का investment करके बैठे होगे, आगे question कह रहा है, debt ratio higher than 40% will bring P ratio down to 8, अभी आपका P ratio 10, ऐसी situation में आपका P ratio 8 हो जाएगा, अगर आपका debt ratio 40% से जादा हो गया तो, debt ratio का मतलब क्या है, bracket में इनोंने बोला है, debt ratio का मतलब है कि numerator में debt रहेगा, और denominator में debt और equity दोनों का total रहेगा, equity का मतलब हमीशा है, equity fund, आगे कहने, end interest rate on additional debt to 12%, और जो additional debt है, उस पर interest rate 12% हो जाएगा, ठीक है, अब कहने, you are required to ascertain the probable price on the share, share का price क्या होगा, यानि हमें MPS तक जाना है, इस question में, if additional capital rate at debt, if amount rate by issuing equity share at ruling market price, तो अगर हम debt से पैसा मंगवाते हैं तो, और अगर हम equity से पैसा मंगवाते हैं, तो ruling market price पर, ruling market price अभी आपका 40 रुपे चल रहा है, चार रुपे का EPS, दस आपका प्री है, तो यहाँ पर 40 रुपे का आपका ruling market price है, ओके, अब हमें दोनों case में, यह debt equity ratio चेक करना होगा, अब जड़ा देखे, debt, divided by debt plus equity fund, case 1 में, case 1 में, आपके पास 4 लाग रुपे के debt तो पहले से हैं, ठीक है, चार लाग रुपे के नए debt आजाएंगे, तो total debt आपके पास 8 लाग रुपे हो जाएगा, अगर आप debt से पैसा बनगवाते हो, तो, divided by debt कितना हो गया, 8 लाग, equity fund कितने हैं, 10 लाग, 3 लाग रुपे के capital है, और 7 लाग रुपे के region में, तो 10 लाग रुपे हो गए, multiply by 100, तो 8 लाग divided by 18 लाग, यह हो गया 44.44%, तो आपका जो debt ratio है, वो 40% से उपर चला गया, इस situation में, आपका PE ratio 8 होगा, और rate of interest आप पर 12% लगेगा, नए debt पर, ठ है, second case, second case, जब हम equity से पैसा मंगवाएंगे, तो equity से पैसा मंगवाएंगे, तो आपका debt equity ratio फिर से हमें, चेक करना पड़ेगा, आपका debt कितना है, 4 लेक existing, नया debt कितना है, 0, पैसा तो हम equity से मंगवा रहे हैं, तो नया debt कोई भी नहीं है, divided by debt equity, तो debt है 4 लेक, प्लस, equity हो जा पाने है, और 4 लाक रुप equity से और मंगवा रहे हैं, तो 14 लेक हो जाएगा, multiply by 100, तो आपके पास 4 divided by 18, यहाँ पर ratio आगे है, 22.22%, तो यह 40% से कम है, तो यानि P ratio यहाँ पर 10 का 10 ही रहेगा, तो यहाँ P ratio 10 रहेगा, कोई दिटकत इसमें नहीं है, तो इस question के अंदर, हमारे क और क्या maintain हो रहे, यह दो चीजे करने के बाद question start होगा, अब बड़ा simple है, question के अंदर, आजएगी शुरू गटने, दो plans होगे हमारे पास, debt से पैसा और equity से पैसा, आपकी total capital employed होगी, 18,00, 20% return on capital employed है, 18,00, 20% return, 360, 360 आ गया, अब हमारे पास जो interest है, 40,000 रुपे existing, वो दोनों क इसमें जाएगा, तो 40,000 के interest तो दोनों में minus हो गया, नया वाला interest तब जाएगा, जब आप पैसा debt से मंगवाओ, तो debt वाले case में आपने 4,00, रुपे नये मंगवाई हैं, और interest का rate 12% है, तो 12% 4,00, रुपे पे 48,000 यह चले गए, यह आपके पास CBT आ गया, tax minus गया आपने, EAT आ गया, अब number of share से divide करना है, तो existing number of share हैं 30,000, तो debt plan के अंदर तो पैसा debt से आए, तो 30,000 share रहेंगे, नया share कोई भी issue नहीं हुआ, second plan में 30,000 share तो पहले से हैं, पिलस, कितने रुपे आपको मंगवाने हैं, 4,00, रुपे, एक share कितने का issue कर रहे हैं, आप 40,000 रुपे में, number of shares आ जाएंगे, ये इनका EPS आ गया, PE ratio यहाँ पर 8 और यहाँ पर 10, क्योंकि यहाँ पर 44.44% debt ratio था, तो इसका PE ratio 8 हो गया था, दूसरे का 10 का 10 रहेगा, उसका 22.22 था, multiply करिए, market price of share आ गया, इस case में 36.24 और इस case में 40 रुपे, अगर question कुछे, कौन सा plan better है, तो जिसमें market price of share जादा है, उसी plan को हम लोग choose करेंगे, तो 40 रुपे वाला plan choose हो जाएगा, यानि हमें पैसा EQD से मंगवाना चाहिए, ये दो question है, जो पूछे जाते हैं, एक ये question study mat के अंदर है, और इसका solution वहाँ पर अधूरा दिया गया है, लेकिन इससे पहले हमें जाना पड़ेगा indifference point पार, आजएगे, अभी indifference point के concept पे चलते हैं, indifference point, indifference point का मतलब होता है, कि ऐसा EBIT, जिसमें EPS, तो अलग-अलग options में, same आ जाए, तो बड़ा simple सा रहता है, EPS under option 1, equals to EPS under option 2 रख दीजिए, EPS निकालने का तरीका क्या है हमारे पास, EBIT minus interest, 1 minus tax, minus preference dividend divided by number of share, तो plan 1 का सामने रख दीजिए, और सामने plan 2 का रख दीजिए, इस question के अंदर एक छोटा सा point आता है, वो मैं आपको बतायता हूँ, जैसे capital structure 1, capital structure 2, यह हमारे पास दो structure है, यहाँ पर है पैसा equity से 10 लाग रुपे, 10 रुपे का share है, और debt है हमारे पास 12% के rate से 10 लाग रुपे का debt है, तो 20-20 लाग रुपे दो capital structure से हमें मंगवारे है, tax का rate मान दीजिए, 50%, अब question आप से कह रहा है, indifference point निकालो, ठीक है जी, तो बड़ा simple सा रहेगा, EBIT minus I, 1 minus tax, preference dividend है नहीं, number of share under 1, EBIT minus interest, 1 minus tax, number of share under option 2, तो EBIT, पहले case में interest बताइए कितना होगया, 12% 10 लाग का, 1 लाग 20,000, 1 minus tax, divide by number of share होगे, 10 लाग रुपे capital, 10 लुपे का 1, 1 लाग share, EBIT minus interest, 5 लाग का 12% होगे, 60,000, 1 minus tax, divide by number of share होगे, 150, ठीक है जी, तो इस तरह से आप लोग लिखेंगे, अगर question में preference dividend नहीं है, तो बड़ा simple सा होता है, यहां के 1 lakh से यहां का 150, यह होगे 2, यह होगे 3, 5 के table से दोनों कट जाएंगे, तो यहां पर होगे 2, 10, 5, 3, 15, 1 minus tax को 1 minus tax से cancel कर देंगे, अब बड़ा simple है, 3 को सामने लाकर multiply कर दीजिए, और 2 को वहां पर ले जाएंगे, 3 यहां पर आजाएगा, और 2 यहां पर आजाएगा, तो 3BIT minus 360 equals to 2EBIT minus 120, ओके, यहां पर हमारे पास 3BIT, 2EBIT सामने आकर minus हो गया, यह सामने जाकर add हो गया, तो EBIT equals to 240,000, यह हमारा indifference point आगया, तो इस तरह से solve करते हैं, 5 नमबर देता है, इस शीच के, अब हमारे पास जैसे एक तो आगे यह वला, इसमें होता है course of action, कि हमें कौन सा plan select करना चाहिए, कई बार question पूछ लेता है, कई बार तो indifference point पर आपको खतम कर देगा, कई बार क्या कहेगा, कहेगा course of action बताओ, तो course of action हमारे पास बड़ा simple सा रहता है, course of action, अगर आपका EBIT, जो भी आपका EBIT है, वो indifference point से कम है, यानि यहाँ पर आ रहे है 2,40,000 इस से कम है, दूसरा, अगर आपका EBIT, दो लाग 40,000 के बरावर है, और तीसरा, आपका EBIT, दो लाग 40,000 से जहादा है, ये तीन situation हो सकती है, कि हम 2,40 से कम कमा रहे हैं, 2,40 यान 2,40 से जहादा, तो अगर आप 2,40 से कम कमा रहे हैं तो आपकी कमाई कम है तो आप बर्डन कम दीजे तो आप उस प्लैन को लीजे जिसमें financial break-even point कम हो यानि जिसका financial खर्चा कम हो तो financial खर्चा अगर हम देखें तो 5,00,00,00 रुपे पर 12% 60,000 का interest था तो इस plan में burden कम होगा क्योंकि ब्याज का खर्चा कम है तो जिस plan में आपके ओपर खर्चा कम है उस पर जाईए तो 240 से कम कमा रहे है तो plan 2 पर जाईए क्योंकि उसकी financial fixed cost कम है इसे हम कहते हैं financial fixed cost जिसकी कम हो यह हम कहते हैं जिसका financial break-even point कम हो अगर EBIT 240 के बरावर है तो plan 1 और 2 में से कोई भी आप ले सकते है कोई दिक्कत नहीं है और अगर 240 से जादा है तो उस plan पे जाईए जिसकी financial fixed cost जादा हो जिसकी financial fixed cost जादा होगी उसे हम select करेंगे तो यह हमारे पास EBIT EPS के अंदर concept रहता है बड़ा simple सा है अभी financial BEP को भी discuss करेंगे है और एक में आपको preference shares वाला और बताता हूँ कैसे करते है इस चीज को धियान पेखिएगा अगर सिर्फ loan है preference dividend नहीं है तो tax से tax cancel हो जाएगा दोनों equation आराम से निकल जाएगी अगर preference dividend होता है एक से tax cancel नहीं होता बच्चे calculation में गलती करते हैं जैसे capital structure 1 capital structure 2 दो capital structure है हमारे पास equity share capital हमारे पास है 10 रुपे की face value और हमारे पास 15% preference share capital है ठीक है लिए amountity equity share capital है 10 लाग preference है कुछ नहीं यहाँ 5 लाग और 5 लाग total 10-10 लाग रुपे दो capital structure में आगे हमारे पास tax rate है हमारे पास 50% अब देखिए question ने का indifference point ने का 2 तो EBIT minus interest जो है नहीं 0 है 1 minus tax divide by N1 equals to EBIT minus interest है नहीं 1 minus tax minus preference dividend divide by N2 दूसरे आले case में preference dividend आएगा कही preference share capital है अब हमारे पास EBIT minus interest हो गए 0 1 minus tax number of share हमारे पास हो गए 1 लाग share और EBIT minus 0 1 minus tax minus PD यह PD नहीं इस पूरे के बाहर रहता है तो PD हो गया 5 लेक पर 15% 75,000 divide by N2 50,000 shares अब इसको अगर solve करना है तो पच्चे क्या करते हैं इसमें इसमें इस टेक्स से टेक्स कार्ट देते हैं वो नहीं करतेगा क्योंकि उसके bracket के बाहर एक amount लिक ही होई है यह ऐसे cancel नहीं कर सकते तो यह हो गया 5 1 जा 5 5 2 जा 10 अब यह 2 सामने जाकर multiply होना है और 1 यहां पर आकर multiply होना है तो पहले इस equation को देखते है EBIT multiply by 0.5 तो यहां हो गया 0.5 EBIT बाकि कुछ नहीं है इस तरफ equals to सामने की तरफ हो गया 2 multiply by EBIT multiply 0.5 तो 0.5 EBIT और minus के 75,000 लिपे है इसमें 2 की multiply आप लोग कर दीजिए तो यहां पर 0.5 EBIT minus 75,000 है तो 0.5 EBIT equals to यह होगय EBIT minus 1,50,000 EBIT सामने आकर minus हो जाएगा तो minus का 0.5 EBIT equals to minus का 150 minus से minus cancel 0.5 जाके divide हो जाएगा सामने EBIT equals to 3,000 यह हमारे पास निकलेगा तो ध्यान रखना है preference share में आमने सामने tax से tax cancel नहीं होगा लेकिन debt के case में हो जाएगा तो यह गलती वच्चे करते हैं फिर उनका indifference point का answer नहीं निकलता फिर केतने आरे सार यह क्या होगा हमारे तो indifference point का answer आगे नहीं होगा तो indifference point में बढ़ा simple है दोनों के EPS सामने रूंदीजे एक जूस है कि solve करिए answer आ जाएगा indifference point ऐसे न जाराता है आपको कि जैसे equity plan है वो सीधा चला जा रहा है dead plan थोड़ी देर बाद आपको EPS देना शुरू करेगा यह EPS है equity plan एक रूपया भी कमाएगा तो EPS देना शुरू कर देगा क्योंकि उसके उपर कोई बटन नहीं होता EBIT मान लो एक रूपया आया interest है ही नहीं EBIT एक रूपया हो गया tax मान लो 50 पैसे चला गया 50 पैसे बचे preference share कुछ है ही नहीं बचे 50 पैसे number of share से divide करोगे तो EPS तब भी positive आएगा तो हमारे पास जो equity plan होता है अगर सिर्फ equity से पैसा मंगवा होगे तो एक रूपया भी कमाओगे तो आपका EPS शुरू हो जाएगा लेकिन बाकी सारे plans में जैसे मान लो आपने debt ले रखा है वो दसजार का interest है तो पहले आपको दसजार का interest देना पड़ेगा उसके बाद earning per share के नाम पर कुछ आपके पास बचेगा तो equity plan start हो जाता है 0 point से अगर 0 EBIT है तो 0 EPS एक वी रुपया अगर EBIT होगा तो EPS बनना शुरू हो जाएगा बाकी सारे plans start होते हैं थोड़ी आगे से क्योंकि इतना पैसा तो उन्हें सिर्फ interest याप रिफरेंश शेयर की payment के लिए ही करना पड़ जाता है उसके बाद में EPS शुरू होता है तो plans जो equity plan है वो 0 से start हो जाता है बाकी plan आगे से start होते हैं यह जब चलते जाते हैं तो यह एक पर एक दूसरे को intersect करते हैं यह intersection point ही ही आपका indifference point है इस point पर दोनो plan plan 1 और 2 एक बरावर देंगे उससे पीछे अगर आ जाएं तो equity plan जादा देगा क्योंकि equity plan में fixed cost नहीं है उसकी financial fixed cost 0 है और इस plan के बाद में वो better रहेगा जिसमें financial fixed cost जादा होगी तो debt plan हो, preference plan हो उन समय financial fixed burden होता है उनकी वो plan आपके preferred हो जाएंगे course of action बड़ा simple रहेगा अगर EBIT in difference point से कम है तो उस plan को लीजिए जिसकी financial fixed cost कम हो अगर in difference point पर है तो कोई भी option ले लीजिए और अगर in difference point से आप उपर चले गए हैं तो उस plan को लीजिए जिसमें financial fixed cost जादा हो एक हमारे पास point आता है financial break even point financial break even point का मतलब है ऐसा EBIT का level जहाँ पर EPS 0 हो जाए तो financial break even point में हमें financial break even point इसमें हमें ऐसा EBIT चाहिए जिस पर EPS 0 हो जाए अब जहें देखिए EPS का formula हमारे पास क्या है EBIT minus I 1 minus tax minus preference dividend divide by number of share ठीक है अब हम यह कह रहे हैं कि यह EPS 0 है ठीक है जी 0 equals to N 0 में जाके multiply हुआ तो N B 0 हो गया अब सामने क्या बचा EBIT minus I 1 minus tax minus PD अब यह minus का PD सामने आकर plus हो जाएगा PD equals to EBIT minus I 1 minus tax अब 1 minus tax मल्टिप्लाई में हो रहा है यहां सामने जाके divide में बन जाएगा PD divided by 1 minus tax equals to EBIT minus I अब I यहां पर minus में सामने जाकर plus हो जाएगा तो PD divided by 1 minus tax I यहां पर आकर plus में हो गया equals to EBIT तो यही financial break-even point का formula है financial break-even point पर EBIT equals to interest plus preference dividend divided by 1 minus tax होता है अगर मालने जीए equity plan है तो ना interest होगा ना preference dividend तो EBIT 0 ही financial break-even point बन जाएगा अगर question में debt यह preference shares हैं तो आपको I plus credit divided by 1 minus tax करना होगा जिसका financial break-even point हाई होता है उसके उबर financial button भी high रहेगा हमेशा तो यह हमारे पास रहेगा indifference point के अंदर financial break-even point interest plus preference dividend divided by 1 minus tax ठीक है जी देखते हैं अब आगे अब हमारे पास एक question है study mat में और RTP, MTP में भी होगा आता है है इसके अंदर examiner ने पूरा solution करके नहीं दिखाया हमने इसका पूरा solution कर रखा है आधे पर छोड़ोगा है इसको yo-yo limited presently hedge 36 lakh in debt outstanding bearing an interest rate of 10% ठीक है जी तो हमारे पास 36 lakh का loan है 10% rate of interest से है यह it wishes to finance 40 lakh expansion program अब यह 40 lakh रुपे और लगाना चाह रहे है expansion program and is considering three alternatives additional debt 12% interest preference share 11% dividend and issue equity share at रुपी 16 per share तो हमारे पास हमें 40 lakh रुपे की जड़वत है हमारे पास पहला plan है कि हम 12% debt range कर दें 40 lakh के और preference share issue कर दें 11% के rate से 40 lakh रुपे के यहां फिर नए equity share issue कर दें 40 lakh रुपी 16 रुपे का हमारे issue price रहेगा company presently had 8 lakh shares अभी हमारे पास 8 lakh shares है and 40% tax का rate है तो आपके पास अभी 36 lakh का loan है 10% के interest पर और 8 lakh share है आपके पास आपको 40 lakh रुपे की और ज़रो थे question कह रहा है कि 40 lakh रुपे जो अब नए मंगवाने है वो आप debt से भी मंगवा सकते हो preference से भी मंगवा सकते हो और equity share से भी मंगवा सकते हो ठीक है जी फर्स्ट पॉइंट इफ अर्निंग विफोर इंट्रेस्टेंट टेक्स इंप्रिजेंटली 15 lakh वोट वोड वी EPS फोर थ्री ओल्टरनेटिव एज्यूमिंग नो इमेडियेट इंक्रीजिन प्रॉफिटेबलिटी कह रहे हैं अगर हमारे EBIT 15 lakh रुपे तो EPS आपको बताना है तीनो प्लैन्स में तो हमारे पास तीन प्लैन आगे debt, preference, security EBIT आगे हमारे पास 15 lakh, 15 lakh, 15 lakh अब interest जो existing 36 lakh है उस पे 10% interest तो सारे case में जाएगा 360, 360, 360 ठीक है अब जो नए वाले 40 lakh रुपे हैं वो आपने plan 1 में debt से मंगवाए हैं वो आपके पास आगे 40 lakh रुपे और interest का rate रहेगा इसमें 12% तो 40 lakh का 12% 480 आगया आपका preference और equity में कोई नया interest नहीं जाएगा preference और equity को interest से कोई लेना देना नहीं है यह हमारे पास आगे EBIT 40% tax minus करा EAT आगया अब preference dividend तो existing preference shares नहीं है हमारे पास तो existing preference dividend नहीं है सिर्फ नए वाला preference dividend आपके पास आएगा 40 lakh पर 11% से तो 40 lakh पर 11% से नए वाला आजाएगा आपका 440 preference plan के अंदर बाकी किसी में नहीं आएगा यह आपके पास आगया earning for equity अब earning for equity के बात में आपके पास 8 lakh share तो अभी है तो अगर आप डैट से पैसा मंगवा रहे हो तो 8 lakh share ही रहेंगे आप preference से पैसा मंगवा रहे हो 8 lakh share रहेंगे तो यहां 8 lakh share यहां 8 lakh share लेकिन अगर आप equity से पैसा मंगवा रहे हो तो 40 lakh रुपे equity से मंगवाने है 16 रुपे का एक share है 40 लाग divided by 16 रुपे का share 250,000 न्युज share आप इशू करोगे तो आपके पास 8 लाग share पुराने और 250 नहीं 10,50,000 आपके पास total shares नहीं आगए अब आपके पास आगया earning per share earning per share आप चेक टर लीजे किस plan में सबसे ज़ादा earning per share आपको नजर आ रहा है तो हमारे पास equity plan में हमारे पास earning per share सबसे जादर नजर आ रहा है उसके बाद में second number है हमारा first number है equity का second number है debt का और third number है preference का तो equity plan यहाँ पर जीट जाएगा ठीक है इसका पहले point में तो कोई दिकत नहीं है इसका second वाला point बहुत ही बड़ी है इनोंने बनाया है second point देखते हैं एक बार देखेगा analyze which alternative do you prefer आपको बताना है कि कौन सा alternative आप prefer करेंगे तो हम भाई plan equity plan को prefer करेंगे compute how much would EBIT need to increase before the next alternative would be best तो आपको बताना है कितना EBIT हमें बढ़ाना पड़ेगा before next alternative would be best अभी बताईए best alternative कोन है अभी equity best alternative है दूसरा alternative कोन है second best second best है debt यह है second best तो कहरें आपको बताना है कि यह second best alternative best के बराबर कब पहुँच जाएगा तो कहरें how much EBIT would increase before the next alternative would be best तो अगला alternative best होने से पहले उसको इंडिफरेंस पॉइंट तक पोश्चना पड़ेगा अभी की situation क्या है अभी की situation यह है कि अभी हमारा जो equity plan है वो ऐसे चल रहा है debt plan ऐसे तो अभी equity best चल रहा है इसका मतलब हम यहाँ कहीं पर है तो हमारा EBIT यहाँ से यहाँ तक कहीं पर गया तो अभी equity plan best चल रहा है अग बताएं यहाँ पर दोनों एक बराबर हो जाएंगे equity और debt यह equity plan है यह debt plan है उसके बाद में debt plan best हो जाएगा तो अभी first best है equity second best है debt तो अभी debt इसका मतलब पीछे चल रहा है तो कहरें कितना EBIT इंक्रीज करना पड़ेगा before next alternative would be west दूसरे alternative के best होने से पहले तो इसमें हमें indirectly पहले निकालना है indifference point तो हम equity और debt के बीच में indifference point निकालेंगे तो equity और इनके बीच में हमने indifference point निकाला आगे 23,76,000 तो 23,76,000 पर यह दोनों एक बरावर हो जाएंगे ठीक है अभी कितना कमारे हो आप 15,00,00 रुपे तो 8,00,00, 76,000 रुपे आपको increase करने पड़ेंगे second best alternative को first best alternative के बरावर करने में और अगर इसमें एक भी रुपिया और बढ़ा दिया तो debt option better हो जाएगा क्योंकि वो indifference points से उपर चला जाएगा तो यहाँ पर हमारे पास हमें 8,76 increase करने पड़ेंगे जब दोनों के दोनों plan एक बरावर हो जाएं next alternative भी इसके बरावर कमाई आपको देने लग जाए तो इन्होंने इसमें यहाँ पर सीधे सिर्फ study mat में यह answer लिखा हुआ है नीचे यह इसकी indifference point की working वहाँ पर skipped dead तो आप धियान लखेगा कि पढ़ें तो confused ना हो indifference point आपको exam में इसका निकाल के दिखाना पड़ेगा उसी के बाद हम बता सकते हैं कितना पैसा और add करना होगा ठीक है अब हमारे पास एक point आता है इसके अंदर कई बार हमारे पास क्या होता है number of equity share ना सेम हो जाते हैं यानि दो plan है दोनो plan में number of equity share सेम हो गए अब जड़र देखो हमारे पास जो हम indifference point निकाल रहे है हम निकाल रहे है EBIT minus I 1 minus tax minus PD divide by number of share equals to EBIT minus I मान दो इसमें सिर्फ interest है PD नहीं है divide by N2 अब यहाँ पर यह कई बार क्या situation होगी यहाँ भी एक लाग equity share है यहाँ भी एक लाग equity share है तो एक लाग से एक लाग cancel हो गया अब इस situation के अंदर यह जो उपर वाली equation है यह सामने वाली equation के बरावर होनी चाहिए यानि यहाँ पर जो interest minus हो रहा है preference dividend minus हो रहा है वो सामने वाले interest और मान दो यहाँ PD ली है तो उसके बरावर होना चाहिए तो यहाँ पर दो situation आएंगी एक situation आएगी कि यह दोनों बरावर हो जाएंगे यानि यहाँ पर मान लो एक लाग खाया है यहाँ भी एक लाग खाया तो तो कोई दिक्कत ही नहीं है ऐसी situation में हम कहेंगे कि कोई एक specific indifference point नहीं है बलकि each and every each and every EBIT will provide same EPS ऐसा क्यों देखो अगर यह एक लाग रुपे का बर्ड़न है पूरा और यहाँ भी एक लाग रुपे का बर्ड़न है तो denominator आपके पास में दोनों का सेम है तो EBIT को आप कितना भी करड़ो मान दो 4 लाग का EBIT है दोनों तरफ एक लाग रुपे पचे गहीं दोनों तरफ तरफ यानि यहाँ पर आप EBIT को कुछ भी रख लो दोनों तरफ हर case में दोनों के दोनो plan same EPS आपको provide करेंगे तो हमारे पास एक situation आईगी कि दोनो plan same EPS आपको provide करने लग जाएंगे ऐसी situation में मानदो जो plan 1 है यह plan 1 है तो plan 2 भी बिल्कुल इसी के उपर overlapping line है दोनों line same है तो plan 1 और plan 2 की same line होगी यानि यही line plan 1 की है और यही line plan 2 की है दोनों line एक जैसी दिखेंगी दोनों का EPS हर level पर same होगा और एक situation आती है यह कि मान लो इधर जो burden है यहाँ पर burden है 40,000 और यहाँ पर burden है 80,000 तो हर case में यहाँ पर burden ज़्यादा है और यहाँ पर burden कम है तो यह plan जीतेगा इस situation में क्या होगा एक तरफ आ रहा है 40,000 दूसरी तरफ आ रहा है 80,000 तो इसका मलते यह दोनों एक दूसरे के बरावर नहीं है 40 और 80 एक दूसरे के बरावर नहीं हो सकते तो इन दोनों के बीच में there is no indifference point इनके बीच में कोई indifference point निकलेगा ही नहीं तो कई बार क्या होता है यहाँ मैं बच्चे solve करते है indifference point निकलता ही नहीं है यह indifference point equals to हो जाता है दोनों तरफ एक बरावर तो बच्चा confuse हो जाता है अब मैं करूं तो करूं क्या तो आपको परिशान नहीं होना आपको check करना है कि number of share same तो नहीं है अगर number of share same होंगे तो फिर एक ही बात निकल कर आईगी कि यहां तो सारे के सारे plan एक जैसे हैं एक ही बरावर आपको सारे के सारे EBIT indifference point है यहां फिर आएगा कोई भी indifference point नहीं है तो जैसे बच्चे का मैच नहीं हुआ एक तरफ 40,000 आगे एक तरफ असी है बच्चा परिशान कि मैंने कुछ गलती कर दी बैटा आपने कोई गलती नहीं करी है चेक कर लेना number of share same तो नहीं है इस situation में यह plan ऐसे दिखते हैं जैसे एक plan की line जा रही है यह दूसरी उसके parallel जाती है और वो हमेशा उससे नीचे रहेगी जिसके उपर burden कम होगा जिसके उपर lower burden होगा वो हमेशा dominate करेगा यानि वो हमेशा high EPS provide करेगा तो lower burden वाला हमेशा जीता रहेगा और high burden वाला हमेशा down पे रहेगा तो यहाँ पर हम कहते हैं कि जो dominating plan है वो कौन सा रहेगा जिसमें burden कम हो या जिसका financial break even point कम हो तो एक concept आपके पास यह area में ऐसा कुछ करना नहीं पड़ता आपको सिर्फ पता होना चाहिए indifference point in case of equal number of share situation 1 कोई भी EBIT same EPS नहीं पहुचा रहा कोई indifference point आई नहीं पा रहा हम से और जिसमें low cost होगी वो dominate करेगा तो यहाँ पर plan कैसे दिखेगा ऐसे parallel lines दिखेंगी आपको यह plan 1, plan 2 यहाँ पर LHS और RHS एक दूसरे बराबर नहीं होगे तो यहाँ पर dominate कोन करेगा plan 1 dominate करेगा जिसकी financial fixed cost कम होगी जिस पर button कम होगा गो dominate करेगा फिर दूसरा हमारे पास आएगा situation number 2 जहाँ पर each and every EBIT आपको एक जैसा EPS देगा कोई भी EBIT ले लो हर EBIT indifference point आपने आप में तो यानि कोई specific indifference point का EBIT नहीं है बलकि सारे भी EBIT आपके लिए indifference point है यहाँ पर दोनो plan एक ही line नजर आएंगे तो single line होगी दोनो plans के लिए plan 1 भी यही है plan 2 भी यही है तो यहाँ पर RHS और LHS एक बरावर हो जाते हैं यह दोनो plan में से कुछ भी लो बात एक ही रहेगी कोई फर्की नहीं पड़ेगा किसी भी level पार तो हमारे पास इसके ओपर question आते है BBQ 4 देखेगा गनपती limited इच considering 3 financing plan the key information नहीं जैज गिविन बिलो total investment 2 lakh है इनको जो 2,00,00 रुपे चाहिए financial proportion of plan plan A है सारा पैसा equity से मंगवाओ यानि 2,00,00 के 2,00,00 इन से मंगवाओ दूसरा है B में equity और debt से आधा-धा मंगवाओ तो 1,00,00 equity से 1,00,00 debt से C है equity से आधा मंगवाओ आधा preference से तो 1,00,00 equity से और 1,00,00 preference से मंगवाओ ठीक है जी cost of debt 8% है यानि की rate of interest 8% है इसमें भी एक दिमाग में बात आती है बच्चों के देखो cost of debt का मतलब तो KT हो गया तो KT तो after tax होता है कि यह यहाँ पर वो देने है ऐसा नहीं है EBI की EPS के इस question के अंदर इनोंने जो cost of debt लिखा है वो basically rate of interest की बात कर रहे है तो rate of interest 8% है cost of preference share यानि rate of preference dividend 8% है tax rate 50% है equity share की face value 10 रुपे है और issue करेंगे at a premium of 10 रुपे यानि issue price 20 रुपे रहेगा ठीक है expected EBIT 80,000 है तो हमारे पास 3 plan होगे plan ABC सबसे पहले कह रहा है EPS निकालो तो 80, 80, 80 ठीक है जी first plan में सारा पैसा equity से है 80 बचे 40,000 का tax गया 40,000 बचे divide by number of share करा 4 रुपे का EPS आ गया ठीक है जी दूसरे plan में आधा पैसा equity से और आधा debt से तो debt का interest दिया tax minus किया जो बचा number of share से divide किया आ गया जी तीसरे plan में आधा पैसा equity से और आधा पैसा preference से तो interest कुछ नहीं लेकिन preference dividend आ जाएगा और आपके पास EPS निकल आया ठीक है जी इसमें कोई दिक्कत नहीं है यह बड़ा आसान point है इसका second point किया रहा है financial break even point बताओ तो financial break even point का formula है EBIT equals to interest plus preference dividend divided by 1 minus tax तो पहले plan में ना तो interest है ना preference dividend है तो financial PP हो गया 0 EBIT तो 0 EBIT पे 0 EPS होगा ठीक है जी दूसरे alternative में 8,000 का interest है preference dividend कुछ भी नहीं है तो दूसरे financial BPI के interest 8,000 पे तीसरे plan में interest कुछ नहीं है preference dividend है तो preference dividend को divide by 1 minus tax कर देंगे तो तीसरे में preference dividend divided by 1 minus tax 16,000 पे आ गया तो पहले का financial break even point 0 है दूसरे का 8,000 और तीसरे का 16,000 अब कह रहे है indicate करो क्या कोई plan किसी को dominate कर रहा है और EBIT निकालो अलग-अलग plans के बीच में difference point पर ठीक है जी तो जैसे हमारे पास जो difference point है वो दो plans के बीच में निकल सकता है तो यहाँ पर 3 plan है तो हम क्या करेंगे A का B के साथ A का C के साथ फिर B का C के साथ ऐसे 3 वार हमें difference point निकालना पड़ेगा 10 number में question आएगा तो हमारे पास A का B के साथ निकाला निकल गया 16,000 रुपे फिर A का C के साथ निकला निकल गया 32,000 रुपे यहाँ number of share 10,000 से यहाँ 5,000 यहाँ 10,000 यहाँ 5,000 अब जब हमने B और C के बीच में निकाला तो दोनों के अंदर number of share 5,000 तो जब denominator में दोनों में 5,000 देखे यहाँ 10, यहाँ 5, यहाँ 5 तो जैसे मैं difference point निकालूँ इसके और इसके बीच में कोई दिक्कत नहीं है इसके और इसके बीच में कोई रिक्कत नहीं है लेकिन जैसे ही मैं इन दोनों के बीच में difference point निकालूँगा तो यहाँ तो सारे के सारे EBIT ही difference point होंगे यानि equals to आ जाएगा यहाँ फिर equals to नहीं आएगा तो हमने निकाल के चेक किया तो जैसे हमने निकाला इसको solve करा तो एक तरफ आ रहा है .5 EBIT minus 4,000 एक तरफ आ रहा है .5 EBIT minus 8,000 तो .5 EBIT से 5 EBIT cancel हो गया minus से minus cancel हो गया तो answer हो गया 4000 equals to 8,000 तो यह तो एक दूसरे बरावर किसी भी हालत में होई नहीं पारह तो ये हमारे पास इसका मतलब B और C के बीच में कोई भी Indifference Point नहीं है अब Dominate कौन करेगा Dominate वो करेगा जिसकी Fixed Cost कम होगी तो Financial Fixed Cost किसकी कम है इसके लिए बड़ा Simple सा तरीका है या तो आप यहीं पर Check कर लो यहां 4000 माइनस हो रहे हैं यहां 8000 तो 4000 वाला जीतेगा क्योंकि वो सस्ता है या फिर आप Simplely Financial Breakeven Point आपने निकाला है तो B और C में हमें Compare करना है अब जड़ा बताईए B का Financial Breakeven Point 8000 है C का 16000 तो जिसका Financial Breakeven Point कम है यानि उस पर Burden कम होगा तो B जीतेगा क्योंकि उसका Financial Breakeven Point कम है तो कोई इन डिफ्रेंस पॉइंट नहीं इन दोनों के बीच में और यहां पर डॉमिनेट करेगा Plan B डॉमिनेट प्लैन C क्योंकि B का जो Financial Breakeven Point है वो कम है तो बड़ा फेमस कोश्चन नहीं है कभी भी आ सकता है एक कोश्चन हमारे पास या आता है पांच नमबर में आता है छोटा सो कोश्चन B.B.Q. 5 जाइलो लिमिटेड इच कंसेडरिंग दा फॉल्लेंग टू अल्डरनेटिव प्लैन्स इक्यूटी शेर दस रुपे का एक है आठ लाक आठ लाक रुपे बारा परसेंट डिवेंचर है अब इसने प्रिफरेंश शेर का रेट गायब कर दिया यहाँ पर ओके प्रिफरेंश शेर का रेट नहीं दिया हुआ नीचे कहा दिया इंडिफरेंश पॉइंट 480 है तो देखो अगर हमें प्रिफरेंश शेर का रेट दे देते तो हमसे इंडिफरेंस पॉइंट निकल बा लेते, अब इडों ने यहाँ पर हमें इंडिफरेंस पॉइंट दे दिया, तो हमसे प्रिफरेंस शेर का rate पूछेगा, तो कोई बात नहीं, हम इंडिफरेंस पॉइंट का formula लगाएंगे, हमरे पास answer आ जाएगा, question कह रहा है rate of dividend ब preference dividend है, preference share capital कितनी है, 4 lakh रुपे, तो निकाल लीजिए rate of preference dividend कितना आ गया आपके पास, 33,600 divided by 4 lakh, 8.4%, तो हमारा preference dividend का rate 8.4% आ जएगा, देखो, इस question की worth, दो नमबर से उपर बनती नहीं है, लेकिन ही 5 नमबर में पूछा जाता है, जब भी पूछा जाता है, तो इसमें आपक को indifference point मालूम है, तो आप value रखिए और आपके पास PD निकल कर आ जाएगा, बाकी questions में क्या होता था, बाकी question में हमें PD पता होता था, interest होता होता था, EBIT नहीं मालूम होता था, तो last में जाके EBIT निकल कर आ जाता था, कि EBIT equals to G 480 होगा, और यहाँ पर इन्होंने क्या करा, EBIT देती है, और preference dividend पूछा है, तो इस तरह से इसको solve किया जाता है, पांच नमबर देता है, एक आपके पास यह वाला question नया आया है, इसमें, study mat में, BBQ 6, यह new question है, देखेगा, new question, current capital structure of XYZ limited EJ given below, हमारा current capital structure दिया हुआ है, equity share capital 7 lakh है, 20 रुपे का यह, 7 लग share है आपके पास अभी, reserve 10 लाग रुपे के है, 9% bond है, 3 करोल रुपे के, 11% preference share capital है, 3 lakh की, और additional fund हमें 5 करोल रुपे चाहिए, ठीक है जी, तो हमारा पास existing funding भी है, और हमें नई funding भी चाहिए, XYZ limited is evaluating the following alternative, हमारा पास दो alternative है, option number 1, raise the fund via 25% equity share capital, 75% debt, 25% तो equity capital से मंगवा लो, तो 5 करोड का 25% कितना हो गया, 1 करोड 25 lakh equity से मंगवा लो, और 3.75 करोड debt से मंगवा लो, ठीक है जी, 10% के rate से, P.E. ratio in such scenario 12, इस case में P.E. ratio आप पर 12 रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, इसका कोई काम भी नहीं है, question में, दूसर option, alternative 2, raise the fund via 50% equity share capital, तो 5 करोड रुपे तो equity से मंगवा लो, rest from 12% preference share, धाई करोड रुपे preference share से मंगवा लो, P.E. ratio इस situation हो 11 होगा, ठीक है जी, any new equity capital would be issued at face value of rupees 20 each, जो भी नया पैसा मंगवा होगे, वो 20 रुपे का share issue करके मंगवा हो गया, any new preference share capital would be issued at rupees 20 face value, तो नया preference share किते में issue करोगे, इससे कोई लेना देना नहीं है, हमें number of share सिर्फ equity के चाहिए होते है, equity के number of share चाहिए, तो उसके लिए पता होना चाहिए, कितने में issue होगा, तो जैसे यहाँ पर 1.25 करोड चाहिए, 25 रुपे का आप share issue कर रहे हो, sorry 20 रुपे का न, 20 रुपे का, तो कितनी capital हो गई, number of share होगे 6,25 रुपे चाहिए, केस में हम share issue करेंगे 6.25 रुपे टोटल शेर होगे 13.25 रुपे चाहिए, और दूसरे केस में हम 13 रुप नए share issue करेंगे, तो 20 रुपे चाहिए हो जाएंगे, तो यह हो गया 27 रुप, हाँ 27 रुप का interest हो गया, तो हमारे interest 27 रुप जा रहा है, plan 1, plan 2, plan 2 में 3 करोड पर 9 परसेंट तो आप दो गई दो गई, 27 रुप, ठीक है, आप ज़र देखते हैं, फर्स्ट प्लैन में, फर्स्ट प्लैन में आप डेट से पैसा मंगवा रहे हो, 3.75 करोड मंगवा रहे हो 10 पर, तो 35 रुप का interest और बन जाएगा, 3.75 करोड 10 पर, तो यहाँ 35 रुप का और interest बनेगा, तो 27 रुप पास, यहाँ 13.25 लेक शेर, यहाँ 20 रुप शेर, यहाँ 64.5 लेक का interest, यहाँ 27 रुप का interest, अब प्रिफ्रेंश शेर, अभी हमारे पास प्रिफ्रेंश शेर कैपिटल है, 11% से, 3 रुप शेर, 50 रुपे का एक, यह वे डेल करोड रुप की capital यहाँ, 11% से, तो डेल करोड का 11% आप दे रहे हो, 16.50 यहाँ भी जाएगा, ठीक है लिए, option 1 में आपने पैसा equity और debt से मंगवाए है, कोई preference shares नहीं, second case में आपने धाई करोड रुपे preference share से मंगवाए है, 12% पर, तो पहले case में कोई additional preference dividend डिविडेंट नहीं, 16.50 ही रहेगा, दूसरे case में धाई करोड रुप आपके पास आगया, 16 और 46.50,000, तो हमारे पास इन्होंने क्या किया, इस question में, indifference point पूछेगा, basic लिए, determine indifference point अंदर both alternative, तो इन्होंने आपको तीनो जेके पर calculation करवानी है, पहले interest की calculation दोनों plan में कितना है, दोनों plan में number of shares कितने है, दोनों plans में आपका preference dividend कितना मनेगा, बिल्कुल सिंपल सोबर सा है, existing share है 77,000, पहले case में 6.25, जूसर में 13,000, नए share issue होंगे, तो 13.25 और 20,000, शेर हो गए, ठीक है जी, existing interest है 27,000, पहले case में 37,50 का interest और बढ़ जाएगा, तो 64.5,000 का interest हो जाएगा, existing preference dividend है 16,50, second वाले case में preference share को 30,000 का dividend और देना है, तो उनका preference dividend 46, 46,50 हो जाएगा, तो यहाँ पर हमारे पास हमें, equity share की calculation, यह 13,50 कैसा आ रहा है, यह हो गया जी, 13,50, मैंने गलत लिख दिये क्या, किते रुपे चाहिए है, मैं धाई करोड रुपे चाहिए, और 20 रुपे का एक है, धाई करोड रुपे, और 20 रुपे का एक share, 12,50 हुए तो, यह गलत लिखा हुए है, 12,50, 19,50,000 share हुए हमारे पास, second में, तो पहले में हो गए हमारे पास share 13,25, दूसरे में 12,50, यह 12,50, 19,50,000 share हुए है, ठीक है, यहाँ पर typing में कलती है, तो, यह 19,50 है ही, यह 12,50 है है यहाँ पर, 13,50 देखा हुए हुए है, ठीक है, तो पहले number of share आ गए, फिर interest आ गया हमारे पास, 64,50 और 27,000 लेक का, फिर preference dividend आ गया, 16,50 और 46,50 का, ठीक है जिए, अब अपना simply अपना लिख दीजिए, इसके बाद में हमारे पास ही last question है, यह clerical question आता है, एक्जाम में एक, बिल्कुल clerical question है, इसके अंदर आपसे, पांच इवार अलग-लग calculation करवाएगा, question पड़ते हैं, RM Steels Limited requires 10 lakh रुपीज, 10 lakh रुपे की हमें ज़रु आता है, ठीक है जी, for construction of new plant, it is considering three financing plan, plan one, company may issue 1 lakh ordinary equity share at 10 रुपीज 10 per share, ठीक है जी, एक लाग share issue करदो, दूसरा, पचास हजार share issue करदो, और पांच हजार bond, 100 रुपे वाले डिवेंचर, 8% के rate से करदो, यानि कि, पहले वाले case में 10 lakh रुपे equity से आएंगे, दूसरे वाले case में 5 lakh रुपे equity से, प्लस 5 lakh रुपे डिवेंचर से आएंगे, तीसे case में कह रहा है, 50,000 share issue करदो 10 रुपे वाले, और 5,000 preference share, 100 रुपे वाले issue करदो, 8% rate पर, तो 3rd case में 5 lakh रुपे equity से, और 5 lakh रुपे preference share से आएगा, तो पहले प्लान है, 10 lakh रुपे equity से मंगवाओ, दूसरा प्लान है, 5-5 lakh रुपे मंगवालो equity और debt से, और 3rd plan है, 5-5 lakh रुपे मंगवालो equity और preference से, ठीक है जी, क्यारें, if RM still limited earning before interest and tax, are 20,000, 40,000, 80,000, 120, 2 lakh, and tax rate 50%, you are required to compute EPS under each of the 3 plans, अब जड़ा देखिए, हमारे पास अभी तक क्या होता था, 3 plan होते थे, लेकिन EBIT एक ही होता था, तो हमारे पास 3 column बनके काम खतम हो जाता था, अब इसमें 5 EBIT दिए हैं, और 3 plan हैं, तो 15 column बनेंगे, तो 15 column एक साथ हम बना नहीं सकते, आप सोचके देखे, पांच EBIT हैं अलग-अलग, और 3 plan हैं, तो 1 EBIT में 3 plan हैं, तो दूसरे EBIT में 3 plan हैं, तीसरे में 3 plan, चोथे में तीन प्लैन, पांच वे में तीन प्लैन, तो हमारे पास 15 कोलम बनेंगे, एक लेरिकल कोशन आता है, तो 15 कोलम हम एक साथ नहीं बना सकते, तो हमने इसके अंदर क्या किया है, जब आपने एक्यूटी से पैसा मंगवाया, तो EBIT 20, 40, 80, 21, 22 लाग था, तो क्या होगा जब आपने डेट और एक्यूटी से अधाधा मंगवाया, तो क्या होगा, और प्रिफ्रेंस और एक्यूटी से अधाधा मंगवाया, तो क्या होगा, इस टटीमेट में भी ऐसे आंसल दिया हुआ है, यह आप में आता रहता है, दस संबर का कोशन आता है, बिल्कुल क्लेरि रिक्मेंट करोगे, तो हर ABIT के लिए, जैसे 20 1000 का अगर EBIT है, तो Comb mug 7 कों सा वहतर है, बताना पड़ेगा 14000 पर कौन सा वहतर है, बताना पड़ेगा 8000 पर कौन सा वहतर है, बताना पड़ेगा तो 5 अलग-अलग जहेंपर आप बता सकते हो कि कौन सा plan बहता रहे तो सबसे पहले equity finance लिए उसमें कोई रिक्कत नहीं क्योंकि कोई interest नहीं इसके आट tax दिया कोई preference share नहीं number of share से divide किया EPS आपके पास आगया 10 पैसे 20 पैसे 40 60 और 1 रुपे जब आप that equity plan में जाओगे तो आपके पास interest आ जाएगा 40,000 का तो एक case में loss आ रहा है यहाँ पर देखें loss आ रहा है और यहाँ पर zero है तो zero वाला तो zero होगे कोई रिक्कत नहीं है पर loss की situation में क्या करेंगे तो देखी यहाँ पर हमें financial plan का क्या effect पड़ेगा वो बताना है तो हमारे पास अगला साल तो है नहीं कि हम carry forward करके दिखाएं तो हमारे पास अगले साल का उस से अगले साल का कितने project की कितनी life है यह एक ही साल का data है कि अगर एक ही साल में 20,000 कमा हूँ 40,000, 80,000 20,000, डोला कमा हूँ तो क्या होगा तो हम आगे ले जातर effect नहीं दिखा सकते इसलिए इसका यहीं पर set off कर देंगे और इसकी tax saving यहीं पर ले लेंगे तो 20,000 का loss है तो 10,000 का tax saving लिया 10,000 का loss बचा तो tax saving यहीं पर करके दिखानी पड़ेगी क्योंकि carry forward करने का option जैसे capital wasting में था कि 5 साल है हर साल इतना इतना कमाएंगे वो option नहीं है एक ही साल का data है कि इस साल 20,000 कमाओगे तो क्या होगा 40,000 कमाओगे तो क्या होगा 80,000 कमाओगे तो क्या होगा 20,000 कमाओगे तो क्या होगा और 2,000,000 कमाओगे तो क्या होगा तो 20,000 कमाओगे तो 20 का EPS negative होगा यहाँ 0, 40, 80 और 160 का EPS positive आपके पास आ जाएगा, same to same ऐसा ही preference share वाले case में भी होगा interest तो खतम हो गया equity और preference के बीच में interest नहीं है, लेकिन जब आपका earning after tax आया, उसके बाद में earning after tax में से 40,000 का dividend देना है, तो वैसे क्या होता है हमारे पास हम preference shares को अगर हमारे पास 10,000 का profit है और 40,000 का dividend है तो हम इस साल dividend दे ही नहीं पाएंगे बल्कि हम अगले साल cumulative करके double dividend देंगे procedure यह यह, पर data एक इस साल का है और हमें एक साल के अंदर effect दिखाना है तो यहाँ पर हमने यह मानते हुए कि अगले साल double देना है तो इस साल हम समझने के लिए minus कर दे है actual में नहीं दिया जा सकता actual में अगर आपके पास 10,000 रुपे का profit है 40,000 का dividend देना है तो possible नहीं है लेकिन समझने के लिए कि इसका effect EPS पर क्या परड़ आए एक बात सोचो, आज आप dividend नहीं दे पारे लेकिन ये liability किसके सर पर खड़ी हो गई equity shareholder के सर पर खड़ी हो गई क्योंकि इस साल नहीं दिया तो अगले साल double देना पड़ेगा जाएगा तो last में equity shareholder की जेव से तो उसका effect आगी हम देखना चाहते है तो यहाँ पर इसको minus करके दिखाती है जाएगा फिर आपके पास earning after tax में number of share divide करके calculation आ जाएगी तो जो भी effect है वो इसी साल में दिखाने है उनको carry forward नहीं करना तो इसमें यह चीज़ आपको देखनी है अब इसके अंदर हमें discuss करना है कि कौन सा option लेना चाहिए तो देखिए बड़ा simple है सबसे पहले 20,000 वाले पर लेते है equity plan 10 पैसे कमा कर दे रहा है यह 20 पैसे नुकसान में है यह 60 पैसे नुकसान में है कौन जीता? equity plan जीती है तो 20,000 रुपे का अगर EBIT है तो equity plan जीतेगा फिर 40,000 पर देखते हैं 20 पैसे 0 माइनस के 40 पैसे यहां पर भी equity plan ही जीत रहा है तो आपकी कमाई 20,000 हो यह 40,000 हो तो equity plan पर जाईए फिर 80,000 पर यह 40 पैसे कमा कर दे रहा है यह भी 40 पैसे कमा कर दे रहा है यह 0 कमा कर दे रहा है तो इस situation में आपका equity और debt plan equity और debt equity mix वाला यह indifference पर आ गए तो 20,000, 40,000 कमा रहे हो तो equity plan पर जाओ 80,000 कमा रहे हो तो equity और debt equity indifference point पर आ गए अब 120 कमा रहे हो तो 120 पर यह 60 पैसे कमा कर दे रहा है यह 80 पैसे यह 40 पैसे तो 80 पैसे वाला जीत लिया तो यहां पर debt plan जीतेगा और 2,00,000 रुपे पर यह 1,00,000 कमा कर दे रहे है यह 160,000, यह 120 कमा कर दे रहे है तो 160 जीत जाएगा तो यानि की 80,000 से अगर मैं पीछे जाके देखता हूँ तो equity plan बैटर है 80,000 पर अगर मैं देखता हूँ तो equity और debt equity mix बैटर है और अगर 80,000 से आगे जाकर देखता हूँ तो debt equity बैटर आ रहे EPS देखकर ही चेक कर देंगे तो हमारे पास यह आ गया कि अगर 80,000 से कम हो तो equity पर रहो 80,000 पर equity और debt equity mix बैटर ले सकते हो और 80,000 से जादा हो तो debt equity पर आप चले जाएए काम खदम यह ता हमारे पास EBIT EPS जो question मैंने यहाँ पर करवाए हैं इनकी practice कर देना इनी में से कोई एक chapter आपके exam में confirm आ जाएगा chapter का काम खदम जी अब अगर किसी का कोई question है तो वो पूछ सकता है chapter over होगे clear है सबको बहुत ही simple है बहुत ज़्यादा असान है जी बच्चों ने like वीडियो को बहुत कम कर रखा इस बात का हमें बहुत दुख रहेगा जी वन पर रिंद जी लाइब चेट होने किसी को कोई doubt के लिए रहे एकदम बिल्कुल एक एक चीज आपको याद आ गई होगी एक एक चीज एक बच्चा गया रहा है रेशो में networking capital और working capital सेम होता है बेटा रेशो में नहीं हर जगे पे सेम होता है वो एक बच्चा गया रहा है tax saving का concept पता तो कुछ नहीं करना अगर profit आ रहा है तो tax देना पड़ता है loss आ रहा है तो tax उल्टा हो जाएगा तो अगर profit positive है तो minus कर दीजे tax अगर profit negative है तो tax plus का sign बन जाएगा ठीक है जी बिल्कुल ओके अब हमारे पास में यहाँ पर हमारा अगला जो chapter है वो है leverage आज आओ भई leverage पर leverage हम start करेंगे 10 minute के break के बाद 11.26 हो रहे है 10 minute का break यह हो गया 11.36 11.36 पर हम start करेंगे 11.36 बाहे है बाहे है 11. sìंसे को is कि आप रहे है झाल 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 1.71 झाल 750 झाल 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 तो झाल झाल 50 इस झाल इस 1.29 झाल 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 100% झाल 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 तो इस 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 झाल इस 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 इस